नमस्कार दोस्तों, क्या हाल चाल। फाइनली एक और बहुत ही ज़्यादा कमाल के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं अगेन से अपने Mi 11X के ऊपर एक और कमाल की रोम के बारे में। जी हाँ दोस्तों, ये एक काफ़ी ज़्यादा डिमांडिंग रोम रही है हमेशा से ही। और क्या नाम है इस रोम का? जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही आपने टाइटल पढ़ा है, एवोल्यूशन एक्स। तो आज हम यहाँ पर एवोल्यूशन एक्स के बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो सारी डिटेल्स, यहाँ पर कर्नल जो है नया निकल करके आता है अपने Mi 11X के लिए। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो नया कर्नल है यहाँ पर, जो भी इसका नाम है पढ़ लेना भाई। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट चलते हैं तो यहाँ पर बात कर ले तो बिल्ड बिल्कुल लेटेस्ट आपको देखने को मिलता है जुलाई 11 का। साथ ही मैं दोस्तों बताना चाहूँगा जो सिक्योरिटी पैचेस है उनको भी अपडेट कर दिया गया है, जुलाई, जुलाई 5 के सिक्योरिटी पैचेस आपको देखने को मिलते हैं दोस्तों। साथ ही मुझे इसके अंदर कुछ छोटी मोटी प्रॉब्लम्स भी जो है वो देखने को मिली, जो मैं आगे इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो फटाफट से वीडियो को कर दो लाइक और पहली बार चैनल पे सब्सक्राइब कर दो यार, इतने कमाल कमाल के अपडेट मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर के आता रहता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों मैं इसके फीचर्स की बात कर लेता हूँ, क्या कुछ इसके अंदर आपको जो है नया देखने को मिलता है, क्या कुछ एडवांस, मतलब थोड़ी बहुत चीज़ों में बता चुका हूँ, जैसे कि जुलाई के सिक्योरिटी पैचेस हो गए, नया कर्नल हो गया, कैसी परफॉर्मेंस इस कर्नल की, वो भी मैं इस वीडियो के अंदर यहाँ पर बात करने वाला हूँ दोस्तों। तो अपना ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, फटाफट से यार सेटिंग के ऊपर चल लेते हैं, क्योंकि जो नई चीज़ें हैं वो फटाफट से मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर ओल्ड जो जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी तो है ही, जैसे कि थीम हो गया, यहाँ पर स्टेटस बार वगैरह है, कुछ ऐसा बहुत बड़ा मेजर चेंज नहीं हुआ है, छोटे मोटे चेंजेस किए गए हैं इस बार, ठीक है। जिसमें सबसे पहला चेंज यहाँ पर देखने को आपको मिलता है थीम्स के ऊपर ही। थीम्स के ऊपर चलते हैं यहाँ पर। यहाँ पर दोस्तों कुछ सिग्नल आइकन स्टाइल्स हैं वो कुछ नए देखने को मिल गए हैं, जैसे राउंड वाला हो गया यहाँ पर, तो ये कुछ छोटे मोटे नए स्टाइल आए हैं, आईओएस टाइप हो गया, तो ये कुछ नए देख सकते हो आप यहाँ पर स्टाइल आए हैं, काफ़ी बढ़िया लगते हैं दिखने में, ठीक है। इसी के अलावा दोस्तों अगर हम नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ छोटे मोटे और भी चेंजेस आए हैं। इसी के अलावा दोस्तों एक नया फॉन्ट स्टाइल भी हमको देखने को मिलता है यहाँ पर, तो ये सैन फ्रांसिस्को वाला है या पता नहीं कौन सा है, इसमें से एक मतलब यहाँ पर कुछ नया आपको ये सैन फ्रांसिस्को डिस्प्ले प्रो करके एक है, तो ये यहाँ पर आपको नया मतलब फॉन्ट्स वगैरह में इन्हेंस किए गए हैं थोड़े बहुत, और छोटे मोटे आइकन पैक्स में यहाँ पर चेंज किए गए हैं दोस्तों। इसी के अलावा नीचे की तरफ आप लोग देख पाओगे यहाँ पर नेवी स्टाइल करके एक नेवी बार स्टाइल करके भी एक नया ऑप्शन देखने को मिला है, जो कि यहाँ पर पहले भी हमने देखा है काफ़ी बारी, लेकिन इसको भी यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है फ़िलहाल। तो यहाँ पर आपको कुछ नए देखने को मिलेगा, जैसे ये हो गया और ये हो गया, तो मतलब थोड़ा अलग तरीके के यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। इसके अलावा जो गूगल के नया वॉलपेपर स्टाइल टाइप है वो यहाँ पर देखने को आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके से, तो ये भी मुझे काफ़ी बढ़िया लगी है चीज़। इस तरीके से आप यहाँ पर डायरेक्टली वॉलपेपर चेंज भी कर पाएंगे, जैसे कि इसको सेट करना है आपको तो यहाँ पर डाउनलोड होगा और ये सेट हो जाएगा। ये क्या बात है। तो ये कुछ यहाँ पर नई चीज़ें देखने को मिल रही है जो कि मुझे काफ़ी बढ़िया लगी। इसी के अलावा दोस्तों नेक्स्ट चीज़ की हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बैटरी के ऊपर थर्मल प्रोफाइल्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा।
और काफ़ी अच्छे से काम कर रहा है ये ऑप्शन। आगे चल के मैं इसके ऊपर भी यहाँ पर चर्चा करने वाला हूँ। साथ ही में दोस्तों इसमें जो ब्लॉब्स उठाए गए हैं वो यहाँ पर लेटेस्ट 13.0.4.0 से उठाए गए हैं ग्लोबल वर्जन से। इसी के अलावा दोस्तों नेक्स्ट चीज़ की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, एक बग मुझे यहाँ पर देखने को मिला है जब मैं अपने ब्लूटूथ, अपने जो फ़ोन के ब्लूटूथ हैं ये वाले, ठीक है, जब इनसे मैं कनेक्ट करता हूँ इनको तो कुछ यहाँ पर एरर आता है जो मैं आपके साथ में यहाँ पर शेयर करना चाहूँगा। जैसे कि अभी आप लोग देख पाओगे, अगर मैं अपनी कोई भी यूट्यूब की वीडियो जो है उसको प्ले करता हूँ, लाइक अभी एक बार एक क्रैश हो गया आपके सामने, तो यहाँ पर मैं सबसे पहले Andro Guruji, ठीक है, यहाँ पर एक ये वीडियो है, इसको प्ले कर लेते हैं। तो अभी ये बिल्कुल नॉर्मल चल रही है, कोई दिक्कत इसके ऊपर नहीं आ रही है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, देख सकते हैं यहाँ पर नॉर्मल चल रही है बिल्कुल वीडियो, ठीक है। लेकिन जैसे ही दोस्तों मैं यहाँ पर इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करता हूँ, जैसे कि मैं आपको दिखा पाऊँ, तो मैंने यहाँ पर अपने ब्लूटूथ ऑन किया है और मैं इनको कनेक्ट कर लेता हूँ अपने फ़ोन से। जैसे कि आप लोग देख सकते हो मैंने अपने फ़ोन को यहाँ पर कनेक्ट कर लिया है, ठीक है। और कनेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर अगर मैं आप प्ले करूँगा तो अब आप देख पाएंगे यहाँ पर ये बहुत ही अटक अटक के प्ले हो रहा है वीडियो। आप देख सकते हो यहाँ पर ये कैसे प्ले कर रहा है यूट्यूब का वीडियो। वहीं इंस्टाग्राम की बात करें तो सेम गोज़ फॉर इंस्टाग्राम, यहाँ पर स्टोरीज़ वगैरह जो इंस्टाग्राम के रील्स वगैरह हैं वो स्टक हो जाते हैं एक बारी चलने के बाद। ये देखिए स्टक हो गया ये। ऐसे मैं नेक्स्ट आपको दिखाता हूँ, ये भी यहाँ पर स्टक हो गया। तो इस तरीके से ये जो है स्टक हो जा रहे हैं, ठीक है, चल नहीं रहे। कहीं पे भी वीडियो वगैरह देखो आप तो ये प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है जब आप यहाँ पर इसके ब्लूटूथ के साथ में कनेक्ट करते हैं। मेरे पास एक ही ब्लूटूथ है तो मैं वही आपको दिखा सकता हूँ, दूसरे मेरे पास है नहीं दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट ऑप्शन के बारे में यहाँ पर बात कर लेते हैं। इसके ऊपर आपको जो फ़ोन डायलर है वो गूगल का ही देखने को मिलता है, जो कि एक कह सकते हो थोड़ा सा इसका डिसएडवांटेज भी आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो एक ये चीज़ हो जाती है। साथ ही में अगर सेटिंग के ऊपर हम चलते हैं और छोटी मोटी सेटिंग देखते हैं तो आपको यार बहुत सारी कस्टमाइजेशन देखने को मिलती है द इवॉल्वर के अंदर, जो कि आप लोगों ने देखी है पहले भी। मेरे वीडियोस देख लीजिए एवोल्यूशन एक्स के लिए, मैंने पूरे पूरे वीडियोस भी कवर किए हैं सेटिंग्स के ऊपर एवोल्यूशन एक्स की। इसी के अलावा दोस्तों अगर नेक्स्ट चीज़ की बात करें तो आपको लेफ्ट साइड में ये ड्रॉवर देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिलता है। वन ट्वेंटी एट्स का सपोर्ट है और यार इसका प्रोसेसर एट सेवेंटी बहुत ही ज़्यादा कमाल का अपना mi 11x का, जो कि इसको इस स्मूथनेस को जो पावर देता है ना वो बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल हो जाती है। जो मल्टीटास्किंग का एक्सपीरियंस ये देता है ना भाई, और कोई फ़ोन यहाँ पर दे नहीं पाएगा। जी हाँ दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा कमाल का एक्सपीरियंस मुझे लगता है इसके साथ में। अभी यहाँ पर नेक्स्ट चीज़ की अगर मैं बात कर लूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगी भैया इसकी जो प्ले प्रोटेक्शन वगैरह होती है, सेफ्टी नेट वगैरह होता है, वो यहाँ पर पास करने वाला है, उसके ऊपर कोई इशू आपको देखने को नहीं मिलने वाले। तब तक मैं प्ले स्टोर का दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पर अबाउट में जाकर के डिवाइस is certified, तो नेटफ्लिक्स का कंटेंट इज़ ओके. इसी के अलावा दोस्तों यहाँ पर सेफ्टी नेट की बात करते हैं तो सेफ्टी नेट भी यहाँ पर कम्प्लीटली पास करने वाला है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। इसी के अलावा दोस्तों अगर हम नेक्स्ट चीज़ की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आपको जो है अगर हम रिफ्रेश रेट की बात करें तो ऑप्शंस यहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे इस बार। जैसे कि मैं आपको दिखाना चाहूँगा, बस यहाँ पर 60 120 और 60 120 का ही सपोर्ट देखने को मिलता है इस बार। जैसे कि आप लोग देख सकते हो पहले 90 का भी आ रहा था बीच में, बट अभी वो उसको रिमूव कर दिया गया है। तो ये एक चीज़ हो जाती है। लेकिन यहाँ पर आपको पर ऐप रिफ्रेश रेट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर। मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर पर ऐप रिफ्रेश रेट, तो मतलब ऐप के हिसाब से आप लोग रिफ्रेश रेट को सेट कर सकते हैं। यहाँ पर इसको 120 पे कर सकते हैं, यूट्यूब को भी 120 पे कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जब आप यूट्यूब वगैरह भी चलाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगेगा। तो ये एक चीज़ हो जाती है, जैसे कि आप लोग देख ही सकते हो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो रखा है यूट्यूब। सिक्सटी हर्ट्ज़ में शूट हो रहे हैं videos, sorry sixty F P S में शूट हो रहे हैं वीडियोस, तो शायद आपको थोड़ा सा एक्सपीरियंस अच्छा देखने को मिल रहा होगा वीडियोस का, अगर आप सेवन ट्वेंटी पी या टेन एटी पी पे वीडियोस को मेरे देखते हैं। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट चीज़ की हम लोग यहाँ पर अगर बात करते हैं तो फ़ोटोज़, गूगल फ़ोटोज़ के अंदर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज का भी ऑप्शन देखने को मिलने वाला है। तो ये जैसे कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर आपको अनलिमिटेड स्टोरेज का ऑप्शन ज़रूर से देखने को मिलेगा गूगल फ़ोटोज़ के अंदर। अभी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर जो लाइब्रेरी के अंदर जा कर के अपने स्क्रीनशॉट की भैया हमारे जो अन C P U throttle test वो किस तरीके से परफॉर्म करता है। तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं एवरेज स्कोर जो यहाँ पर जी I P S का वो काफ़ी ज़्यादा कमाल का निकल करके आता है और यहाँ पर 95% यानी 5% का एक माइनर सा ड्रॉप देखने को मिलता है और काफ़ी स्टेबल परफॉर्मेंस यहाँ पर ये प्रोवाइड कर देती है रोम। इसी के अलावा दोस्तों नेक्स्ट चीज़ की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो इसके Geekbench scores, Geekbench scores को भी हमने टेस्ट किया है, तो वो सिंगल कोर के अंदर आपको एट डबल सिक्स और मल्टी कोर के अंदर आपको थ्री वन टू फोर देखने को मिल जाते हैं। तो इस तरीके से दोस्तों ये पूरा कंप्लीट रिव्यू हो जाता है इस रोम का। दोस्तों फ्लैश करना काफ़ी ज़्यादा ईजी है, आपका फ़ोन जो है बूट लोडर उसका अनलॉक होना चाहिए यहाँ पर। साथ ही में दोस्तों कोई ना कोई कस्टम रिकवरी आपके फ़ोन में इंस्टॉल होनी चाहिए। रिकवरी के साथ साथ दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको यहाँ पर रोम का लिंक भी देखने को मिल जाएगा, आपने सिंपली इसको डाउनलोड करना है। उसके बाद दोस्तों फ़ोन को यहाँ पर सिंपली वाइप करना है। वाइप करने के बाद दोस्तों आपने फ्लैश करना है इस रोम को, और रोम को फ्लैश करने के बाद दोस्तों आपने सिंपली यहाँ पर एक बारी दोबारा से फॉर्मेट कर लेना है अपने डिवाइस को कस्टम रिकवरी की मदद से। एंड that's it guys, आप फ़ोन को यहाँ पर कम्प्लीटली बूट कर सकते हैं, आपका फ़ोन यहाँ पर बूट हो जाएगा without any issues. I hope आपको वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा, पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ यहाँ पे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो का जरूर से लाइक कर सकते हो, कमेंट करके जरूर बता सकते हो वीडियो कैसा लगा। मैं मिलता हूँ दोस्तों इसी तरीके की एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय, नमस्कार।